आज अम्रत विले गुर्देप पिता जी ने जो पावन हुकम नामा बक्षिस कीता है ए पावन शबद तान साहिब स्रीगुरु अर्जन पात्षाजी दा उच्चारन कीता हुया आद स्रीगुरु गरंत सहिब जी दे पावन अंग आट सो अठाई थे राग बिलावल अंदर अंकत है मनुख नू जनम तो लेके मरन तक जो समा मिलदा है इस समय नू जीवन आख्या जन्द है जीवन जीन दा अपना अपना टांग है किस किसम दिनाल कोई जीवन बिताएगा ओही उस ती महानता या निवनता नेचता नू निश्चित करेगा जीवन जीन दा टांग ही मनुख नू सोख और दोख दिन्दा है सोख और दोख साड़े जीवन जीन दे टांग दे विच्चों ही उपज देने उन आदा ही नतीजांदा है प्रभु वलों, कुद्रत वलों, हर मनुख दे अंदर अनन्त महान वड्या संभावनावा रखिया गया ने हर मनुख दे अंदर अनन्त गुन और अनन्त गुनादा खजाना मालक ने रखिया है ये दे अंदर बहुत वड्या संभावनावा ने ए दे अंदर डॉक्टर, इंजिनियर, वेग्यानिक और इस दे अंदर महान वड़ितार्मिक सक्षियत आच्छिपिया हुएने किसे भी सक्षियत नो अपने अंदरों प्रगट कर सकता है हर एक दे अंदर एस संभावना है और हर मनुक दे अंदर इस अमभावना ए पॉसिबिल्टी है कि और रब वर्गा होके जी सकते है क्योंकि हर इनसान है उस मालक दा रूप है मन तो जोत सरूप है अपना मूल परशान जदों सी हैस दुनियावल चात मार देहां तक इन्ने सारे ऐसे लोग ने जिनने महान जिन्दकी जीवी है समाजनू और संसारनू बहुत कुछ दिता है जिना विस्ता आर्मिक सक्सियत आमीन है समाज दे अंदर जिन्दकी जीन वाले लोक ने और विग्यान दी दुनिया दे अंदर अनंत वैघ्यानिक विख जा सकते हैं लेकिन ज़़ों आम संसारवल चातमारदेहां जो बहुगुंती मनुख ने उना दे जीवन दे अंदर संभावना मां हुंदया हुएां वो अपने जीवन विच अपने अंदर उना संभावना मां वेख नी पने और एक ऐसा रास्ता चुन देने जिस रास्ते दे अंदर पाप ने जहां विकार आदिक ने जेडे उन्ना दे दुखांदा कारण बन देने और केवल उन्ना दे दुखांदा ही कारण नहीं बन दे उन्ना दे कारण ऐसंसार और समाज दे अंदर आम मनुखनों मी दुखी होना पेंदा है तो दूजयां दे राहां दे अंदर वी दुखां दे कंडे बीजन दा ही सारी जिन्दगी यतन करदे रेंदेने जदो अपने जीवन दे अंदर दुख ओंदा है ताँ फिर ओ किस्मत नू राब नू कुदरत नू जाँ अपने चौगरदे नू दोश बेन दा यतन कर देन। ति जे उन्ह नू कोई उन्ह दिया गल्टियां दा एहसास कराए tussen उ अपनियां गल्टियां नू मनन वास्ति त्यार नहीं हुंदे सबों अपनिया ही गलतिया तों उमुकरंदा यतन कारदेने तां गुर्देप पाथशा ने इस पावन शब्द राहिं मनुखी सुभानुई जिस्या है कि किमें आम जड़ा मनुख है अपनिया गलतिया तों आप ही मुकर्दा रेंदा है जदों की ऐस काइनात दे अंदर वस्ता रब उसनों हर थांते वेख रिया है उदे अपने अंदर वी उमालक ही वस्त रिया है ताग गुरुदेब पातिशा ने इस पावन शब्द राही सा नो ऐसे जीवन दी जुगत समझाई है जिस जीवन जुगत नो अपना के दुनिया दा हर इनसान महान हो सकता है और जो किसे ने गलतियां कीतियां ने जिस चगा तो गलत सी उना अपनिया गलतियां नो मन के और स्विकार के उना नो सुधार के अपने जीवन नो महान बना सकता है और बड़े प्यार दे नाल विचार करन दा यतन करिये गुर्दे पात्षा जी पहला बचन करदे हन तुम समर्था कारन करन समर्था दा मतलब सारियां ताक्तां दा मालक कारन दा मतलब सबब और करन दा मतलब है जगत कारन करन दा मतलब जगत दा मूल कि हे प्रभू तु जगत दा मूल है और सारियां ताक्तां द मालक हैं, सब कुछ करन दे समरत हैं और ऐसे जगतदा तों मूल है यानि ओ प्रभु आप ही ऐस जगदा मूल है ओ और आप ही निरगुनतों सरगुन हो गया है ओ आप ही निराकारतों साकार हो है उ आप ही अनिका किसमा दे नाल ऐस सारी जगत रूप दे अंदर फैलिया और पस्रिया हुआ है उ मानो एक जिंदगी दा द्रिया है ते जीव जन्त उदियां लहरा ने और अनन्त उताकता दा मालक है जदों से ऐस संसार वाल एक चात मार दे हां तक इन्नी एक टाकत ऐस जो किसे जीव दी जो किसे मशीनरी दी जो मनुख दी ताकत नो ना प्लैन पर आज तक ऐसा कोई मीटर नहीं कोई बनेंगा कि एस पूरी दुनिया दे अंदर किन्निक ताकत है उसनो नाप्या और पहचाने नाप्या जा सके जहां उस ता अन्त पाया जा सके इते ग्रेवट फूर्स है बिजली दी ताकत है पाने दी ताकत है हवा दी ताकत है मनुख मात्र दी ताकत है अनंत ताकत ऐस संसार दे अंदर एनरजी जिड़ी है उपसरी हुई है उस ता कदेवी अंत नहीं पाया जा सकता है मालक ऐसी ना ताकतां दा तु मालक हैं खिंड में है राहू र रंक्को करई, राउ रंक करदारे, रोते परे, परे सखनावे, ये तांको भिभारे, जु खाली नैं। जिनना दे अंदर विल्कुल भी कोई गुन आदिक नहीं हन। हे मालक को उननों परनवाले हैं क्योंकि उनना दे अंदर एपॉसिबिल्टी है। उनना दे अंदर एप संभावना है जिड़े गरीब ने जिनना गरीब दा मतलब तान करके नहीं जो गुना करके गरीब ने जिनना दे अंदर शुब गुन आदिक नहीं हन। कहो कबीर निर्धन है सुई जा के हिर दे नाम ना हुई उननों तुमहान गुना वाला बनान वाला हैं। इस समर्था है औरे समर्था वाला प्रभू हर इंसान दे अंदर बैठा हुया है। उड़ा अपना आपा हर इंसान दा उस मालक दा ही रूप है जरूरत ता अपने आपे नों पहचानन दी है। ताहे प्रबू तू सब दाक्तां दा मालक हैं और ऐस जगत दा मूल हैं इसलिए सब तो पहली चीज पहचानन वाली एह है कि मैं उस प्रबू दी ही अंशहा मन तो जो सरूप हैं अपना मूल पशान जेकते मनुखिस चीज नू पहचान लवे और इस ते उते अमल करन दा यतन करें ताइस्ता जीवन बदल सकता है अगला बचनकारदे ने टाकन टाक गोविंद गुर मेरे मुह अपराधी शरन शरन मुह अपराधी दा मतलम मैं अपराधी हां हे गोविंद मैं तेरे चरना दी शरन विच आया हां तू मेरा परदा टकल है तू मेरा परदा टकल है उन्ह सब तो पहल Вас पहला है। सब तो पहला उसनों अपना अपराद अपनी गल्ती अपनी पोल स्विकार करनी पवेगी। कि ओकेडियां पुलाने ओकेडियां गलतियां ने जिन्ना गलतियां करके मैं जीवन दे विच महान नहीं हो पाया ओकेडियां गलतियां ने जीवन दे अंदर दोख जा अशानती पैदा हुई है उखेडे कारण ने जिनना करके मैं एक चंगा इंसान नी बन पाया, मैं अपने जीवन विच काम याब नी हो पाया, मैं अपने जीवन दे अंदर महान आदर्श निश्चित नी कर पाया और मैं अपने महान आदर्श ते उत्ते नहीं पहुँच पाया, सब तो पहला ओना अनो स्विकारन दी जरूरत है जाद तक मनुख अपनी गल्टी नो स्विकार नहीं करता मानदा नहीं ओदों तक ओदे सुधारती गुनजाइश नहीं है मनुख नो समझ आ जाए कि ये मेरी पुल है मेरी गल्टी है सब तो पहला उसनो गल्टी दा अहसास होगै उस गल्टी नो मनने ते दूजी गल है फिर उस गल्टी दी मुआफी मांगे ते अपने सही रास्ते दे उत्ते वदन्दा यतन करे असी आम दुन्यावी जिडी मिसाल है उदिनल समझन्दा यतन कर देयां जिमें कोई बच्चा गल्टी करता है मन लो कोई स्कूल विच बच्चा जा रहा है पर पड़ाईवाले पास सित्यान नहीं देंदा स्कूल दे कामनो ठीक टांग देनाल नहीं करदा और वो फैल हो जंदा ते पिता उसनु डाटता है जहां उसनु समझहांदा है ते ये बच्चा उस गलती नु मानलवे और अग्गों तो अपने अध्यापक नू या माँबाप नू कहे कि मैं नू पिछली गलती मुआफ करो ते मैं अग्गों तो ये गलती नहीं करांगा ते ओ पड़ाई दे वलते आंदवे ता ओ दूजी वार चंगे नंबर लेके पास हो सकता है और अपने विद्या दे खेतर दे अंदर ओ वडिगा मला मार सकता है ते जे बच्चा गलती नो मनने ही ना उस गलती नो दुबारा दुबारा दोराई जाए ता ओ कदे भी दे अंदर काम्याब नहीं होईगा ए फार्मूला या ए विचार ए नुक्ता जीवन दे हर पाकते अंदर सानो मनना पवेगा क्योंकि जो साधियां गलतियां ने जे उना गलतियां नो इनसान मनन लवे गलतियां दी मुआफी मंगे और अग्वों तो उगलती ना करे ता गुरू पातिशा जी केंदने ही मालक मैं अपरादी हां मेरे अंदर पुलाने मैं अपनियां गलतियां नो स्विकार करदा हां ते मेरे ते रहमत कर प्रभू मेरे पर दे टकले पाव कि मेरे यां पुलानों गलतियां नो मुआफ कर दे ते याद रखना प्रभू प्रमात्म जांग गुरू दा सुभा है जो सरन आवे तिसकंठ लावे एबिर्द स्वामी संदा जदो असी गुरू दे दसे राहां तो उलट चल देयां ओदा रिजल्ट साथे जीवन दे अंदर दोख रूप विच निकल देयां पर जे असी अपने पूलनों मुआफ कर गुरू जी सिरे साहिब स्री गुरू गुरंत सहब जी दी पावन बाने मुताब जीवन जीना अरंब करद विए ता साथे जीवन दे दोख खतम हो सकते ने क्योंकि यसी अपनिया पूलनों सुईकार किता और अपनिया पूलनों सुधार लिया ता गुरू पातिशा जी सानों असी देखते हैं, एस दुनिया दे अंदर जदों यह से चार पैनप्रा किसे जगाहते बैठते हैं ता है सारे ही यह दो चार गल्ला कर देया कि साडस ते जी शुज़ा सच्चा है एसी ते साच बोल दें आ चाहे किस दे गोड़े लगे, गिटे लगे, कोई गुसे होए, कोई नराज होए, असी ते साची भोल दे हां, पलाही कर दे हां, कदे जिन्दगी दे विच कि सिदा बुरा नहीं कीता, हर बंदा एग अलकेंदा है, बंदा पुछे पिजे इसी सारे ही चंगे हां, ता फिर इस दुन्या दे अंदर चोरियां राबकारता है शिराब दे ठेके राबने खोड मेघाँ रिष्वत राब ले रहा है देखो बंदा करम करीवी जा रहा है मारे और मुक्री वी जा रहा है तो जो भी इंसान अपने जीवन नो सुधार नाचंदा जो महानता प्राप्त करना चंदा है सब तो पहला नुक्ता उदे वास्ते है कि उपनिया पुलना और गल्पिया नो स्विकारे और अपने अंदर बैठे प्रभू प्रमात्मा तो मुवाफी मंगे और जीवन दे सही रास्ते नो अपनान दा यतन करे अगला बचन गुरदे पाथशा कारदे ने जो जो कीनो सो तुम जाने ओ पेखे ओ ठोर नाही कच टीट मुकरन मुकरन दा मतलब मुकर दा हाँ टीट दा मतलब तुसी समझ दे ही हो ता जो जो कीनो सो तुम जाने ओ पेखे ओ ही मालक जो जो कुछ भी में किता है जो मैं सोचया है जो मैं बोलया है जो विहार की तै जिस्ट भी किसमदा में जीवन जीवया है सो तुम जानने ओ पेक्छाओ मन लो सपोज कि मैं चोरी कर दा हूँ हुन चोरी ओदों ही किती जाएगी जदों किसे विवस्तु दा कारदा मालक कारविच नहीं है किसे मालक दी गैर हाजरी दे अंदर ही चोरी किती जन्दी है सपोज मैं चोरी किती जिस दी चोरी किती ओता ओते नहीं है उन नहीं पता पर मैंनो ता बतायना कि मैं चोरी कर रहा है मैं अपने आप तो किमे लुकामा मेरी सोच दा मैंनो ता बतायना मेरी मान सकता कैसी है मैं किते किते चूट बुल लिया है किते मैं चोरी किती है ता मेरे अंदर बैठा रब मैंनो वेख रहा है अपना आपा मैंनो हर थांते वेख रिया थे मैं किमें मुकर सकता है हे मालक जो कुछ भी मैं कर दा हां तो मेरी अंदर बेटा जानदा है तो उसनों वेख दा है ठौर नहें कच टीट मुकरन मेरे वास्ते कोई थां नहीं बच दी कोई गुंजायश नहीं है कि मैं मुक्रा लेकिन फिर वी मैं टीट हां मुक्रदा हां फिर वी मैं टीट हां मुक्रदा हां देखो दुनिया दे अंदर कितने अपराद ने कितने पाप ने इर्खा द्वैश है लेकिन कोई बंदा मननवासते त्यार है कि मैं गल्दा दूजा गल्द है कोई भी अपनी गल्दी नो मनन ली त्यार नेगी और बंदा मुकर रहा है इना टीट बंदा मुकर रहा है और आज हालात एथों तक पहुँच गई है कि बंदा बंदे तो चोरिया छुपांदा है मुकर रहा है ते एदिना चोरिया नो कुटा लवदा है चोरि बंदा करता है कतल बंदा करता है बलेक बंदा कर रहा है लेकिन कुटा सूं के दस्त है कि ऐए बंदा चोर है ऐए बंदा कातल है ऐस बंदे दे समान दे अंदर कोई नाजाईज पतापदारत है बंदा इनाटी एट जदों बंदे दियां चोरियां कुटे फड़न लग जान इस तो वाद शरम वाली गाल बंदे वास्ते की हो सकती है ता गुरू साब जी कहने ने एटी एट ता ही है एश्टी एट ता ही नो छड़ना पवेगा कोई था नहीं मुक्रन वास्ते लेकिन बंदा फिरवी मुक्र रहा है यानि साधे दुखानदा कारण असी आप हां जे में जीवन दे विच्च किते फेल होयां ता किसे होर दे कारण नहीं मैं अपने कारण हो यहां मैंनों सोचना पवेगा मैंनों समझना पवेगा और अपनिगा पुला मननिगा पैन गियां लेकिन बंदा टीटता ही करता है ते जेडा बंदा टीटता ही करेगा मुक्रेगा पुला नों नहीं सुद्धारेगा उस बंदे दे काम्याब होन दी संभाव ना खतम हो जाएगी बंदा बोलदा हुवे चूट ते बंदा मुक्रे की ना जी मैं ता चूटने बोलदा ता फिर उस साचनों के में अपनाएगा नहीं अपना पाएगा ते साचनों नहीं अपनाएगा ते जीवन दे अंदर ओ महानता जो साच बोलन दे नाल जा सचे रा ते तुरन दे नाल मिलने सी ओ महानता क्यमें पाईगा पाई नहीं सकता बंदे दी जिंदगी वे छोगे इर्खा ओ इर्खा करदा हुए अंदर ओ दे इर्खा परी हुए नाल परया हुए है लेकिन मुकरदा है ओ बंदा प्रेम दा अनंद की में मानेंगा क्योंकि प्रेम दा अनंद montre ताहीं मानेंगा यह एरिखा नू खत्म करके अपने जीवन अंदर प्रेम पाव पैदा करेगा और प्रेम दे नाल जो अंदर सूख और अनन्द पैदा होना सी ओदे तो वांजा ओ रहेगा ताहीं मानेगा ना प्रेम अंदर होईगा पर बंदा मुकरदा है टीटता ही है इस करके ए बंदा इना सुखा तो वांजा रहे जन्दा है बंदे ने ऐसे करम की तेने ताहीं बंदा बंदे तो दूर चला गया आज जैसी देख दे हां कि मैं एक देश दूजे देश वास्ते एटमी हत्यार बनाई फिरता है उन्हें एटमी हत्यार तो उन्ना से एक नवास्तिता है नहीं जदों कि ते वरते जानगे तैस मनुक्ता दाती हाल होईगा एह हर इंसान अज समझ सकता है लेकिन बंदा मुकर रहा है किसे नल इर्खा नहीं हसी ते बहुत चंगे हैं बंदा कुछे भी जे सारे चंगे ने ता टेंकां तोपां मिजाइलां एकिदे वास्ते ने एकिदे वास्ते ने तो कहन तो पाव गुरू पाद्शा जी कहने ने ही मालक तूँ हर इक दे अंदर बैठा वे ख रहा है बंदे दे मुक्रन वास्ते कोई था नहीं है लेकिन फिर भी एच बन्दा इसना टीठ है कि मुक्री जा रया है एच दोश दूजयां दे उन्ते थूपी जा रया है कोई अपनी किस्मत दोश थूप रहा है मेरी किस्मत नसी चंगी ता मैं फेल हो गया साथे गवान डिदी किसमत चंगी सी चंगी किसमत वाला सी तां उपास हो गया उपले है उन्ने अपनी किसमत आप लिखी है जदो तू दिने ताश खेलदा सें दिने शराब मां पिंदा सें जा इदर उदर फिरदा सें उदो उस्कूल विच हंदा सी ओ पढ़ रहा हुंदा थी जदो तू रात नो सौ रहा हुंदा स diğer नेइड नो खutam करके रातां दे विच मिहनद कर रहा सी तो अपने मंजल दे पहुंचेया है तो बंदा मुक्र रहा है कि ते किस्मत नो दोश्टे रहा है मेरे कुल जी पैसा हन्दा मेरे कुल ऐ हन्दा ऐ हन्दा किन्ने सारे बहाने मनुख बनांदा रेंदा है यानि अपनियां गल्तियां स्वीकारं तो मुख करदा रेंदा है ओदी सोच नू ओदी गुना अवगुना नू तू जान रहा हैं किसे दे कोल मुकरन वास्ते कोई था नहीं लेकिन बन्दा ऐसा टीट है कि ये फिर वी मुकरदा रेंदा है गुरु पातिशा जी कहने नहीं मालक में सुनया है तुम बहुत वड़ी समर्था वाला है तेरा नाम तेरे जो गुन ने ओ अनेका पापा नू दूर करन वाले ने मालक मेरे तेरे रहमत कर मैं अपने नाम दी दाद दे अपने गुना दी दाद दे मैं सुनया है बड़ परताप सुनयो प्रब्तुमरो मैं सुनया है तुम बहुत परताप वाला है मैं सुनया है कि तेरे अंदर महान ताक्ता ने वड़ी समर्था वाला है तेरा नाम तेरा हुकम तेरी बनाए हुए कुदरत दे कानून ला ओफ नेचर तेरी गुन अनिक का पापा नू दूर करन वाले ने तहुं देको हर इनसान दे अंदर उस सम्रथा वाला प्रभू प्रमातमा बैठा है काट-काट मै HARदू वसा है हर एक दे अंदर उप्रभू बैठा है ना हर एक इनसान उस रबदा ही ते रूप है मन तो जो तो उ रूप है अपना मूल पछान जरूरत ना अपने मूल नो पॉसीवल नहीं है जे कर तूं उस समर्था वाले दिनाल जुड़ जाएं तो तेरे पाप खत्म हो सकते ने जिवे में रोज बेंती कर रहां कि जे साधे अंदर चूट बोलन दा ओगन है ता जे ऐसी साच बोलिये ता साधा चूट खत्म हो सकता है ते ए समर्था हर इंसान दे अंदर है साच हर इंसान दे अंदर है साच दा हर इंसान नो पता है चूट दा हर इंसान नो पता है जदो मैं चूट बोलना हां तुहान नो हो सकता है पता ना लगे लेकिन मैंनो ता पता है कि मैं चूट बोल रहां जदो तुसी चूट बोल दे हो हो सकता है मैंनो या जयानू पता ना लगए पर तुहानू ता पता है ना तुसी चूट बोल रहे हो हर इंसान नू पता है उदे अंदर साच भी है उदे अंदर चूट भी है धया भी है कुदया भी है प्रेम भी है इरखा भी है लिकनू प्रेम नू धया नू यूजी नहीं करते है इना पापा नो खत्म करन दी समर्था वाला राब दे गुण हर इनसान दे अंदर मौजूद ने जरूरत है इस चीज नो पहचानन दी जरूरत है इना गुणा दे तारनी होन दी ता है मालक मैं सुनया है कि तू महान वड़े पर ताप वाला है तिरा नाम तिरा हुकम तिरी र तिरी गुण इना पापा विकाराणों दूर करन वाल्य हन अगला बचन कर देने हम्रो सहाव सदा सद पूलन तुम्रो बिरध पतित उद्धरन सहाओ दा मतलब सुभा हे मालक सड़ा सुभा है सदा सद पूलन हमेशा पुलना करन वाला मैं हमेशा पुलना करदा है मैं हमेशा पुलना करदा है हमेशा गलती करदा है एक पुलतों बाद उस पुलना दुबारा दोरांदा है जरूरत था एसी कि मैं अपनियां गल्तियां और पुल्लाटों सिखदा असी एक कहानी आम सुनी है ना पड़ी है सुनी है पर चार कवीरां तो ही कि एक आदमी दे दो बच्चे ने एक बच्चा बहुत चंगा है उस बच्चे ने बहुत चंगी पड़ाई कीती है और उनने कमाई करके अपना बहुत संदर मकान आदिक बनाया है और बहुत चंगी जिन्दगी जी रहा है लेकिन दूजा उदापरा शराबी हो गया है या नश्या देंदर खचत होया है जिसने अपनी प्रॉपर्टी खराब कीती है और उनने अपने सुखा दिरा नो त्याग दिता है ते बिमारिया आदिक से हड़ लिया उन एक बंदा आन के उस बंदे तो पुछदा है कि तूँ शराब पीनी किमे शुरू कीती कितों सिखी केन लगा कितों नहीं प्रावा अपने पिता तो सिखी मेरा पिता शराब पिंदा सी उनने मैंनू पैसे देने शराब मैं लेंके आनी ते मैं मैं अपने पिता देनाल होले होले शराब पिनी शुरू करती ते मेरी जिंदगी ऐसी बन गी मैं अपने पिता तो शराब पिनी सिखी क्योंकि साड़े कारदे विच शराब चल दी सी ओ ही बंदा उस ते दूजे प्राणू मिलेया कैन लगा भी तू इन्ना चंगा इनसान के में हो गया जदो की तेरा दूजा प्राण शराब आदिक पिन्दा है नश्या विच खचत है लेकिन तू इन्ना चंगा के में हो गया नश्या तो के में बचया 53 असा इन्सान मिलेगा जिसकार की तेरा जीवन सुना बढ़ेगा उ ओ कहने लगा उ प्राण देना लड़ रह और हो अपने प्रापरिटी नो खराब करन वाले पास सी तूर्या है तो मैं सोचदा सा कि ये काम गलत है मैं इन्हीं कराँगा अपनी सोच ए न एक बंदा एक सिचुएशन दे अंदर की सिख रहा है ते दूजा बंदा ओसे सिचुएशन दे अंदर की सिख रहा है एसाधे आपने ती डिपैंड करेगा ता गुरु पातिशाजी केनने है प्रभू साड़ा सुभा है पुल्ला कर दे हां यानि आम जिड़ा बंदा है उपुल्ला करी जा रहा है दोहरा ही जा रहा है तुम्रो भिर्द पतित उधरन पर हे मालक तेरा सुभा पतितांदा उधार करनवाला है नेवया नू उच्छा बनानवाला है तेरा सुभा पुल्ला करनवाला नहीं ता जरूरत है अपने अंदर उस बैठे नू विखना कि उपतितांदा उधार करनवाला है ता ओ सोचवी साड़े अंदर है और अब साड़े अंदर है जो पतितांदा उधार करनवाला है जरूरत है उस अंदर ले साच दे नाल जुड़न दी प्रबू दी शरन लेन दी गुरु दी पावन बानी पढ़के गुरु दी पावन बानी मुताबक जिंदगी जीन दी अखीर ले बचन कर रहने गुरु दी पाथशा करुणा में कृपाल कृपा निध जीवन पद नानक हर दर्शन हे तरस दे सोमें हे कृपाल हे कृपा दे खजाने नानक नू अपना धर्शन दे तिरा दर्शन उच्चे आत्मक जीवन दा दर्जा भक्षन वाला है तेरा दर्शन उच्चा आत्मक जीवन दा दर्जा भक्षन वाला है हुन एग अल समझन वाली है रब दे दर्शन कितों होनगे रब किते है किते उतले अकाश मंडला दे अंदर नहीं उस सरब व्यापक है जल थल महील पूरिया रवया विच्वना जला थला तर्ती आकाश वनस्पती मनुक मातर जीव जंत दे अंदर वस्रया है समाया हुया है अस्थावर जंगम कीट पतंगम काट-काटर राम समाना रे जो दी सै सो तेरा रूप गुन निधान गोविंद अनूप हे गुणा देख जाने हे अनुपम प्रभू परमात्मा हे जगत दे रचनहार ज इन जीव जंतां तो बाहर नहीं है ता जरूरत है जिस तिन बंदा बंदे नू राबदे रूप विच वेखना शुरू करेगा और बंदा बंदे देनाल राबवर गा प्यार और राबवर गा सतकार एक दूजे नू देना शुरू करेगा राबवर की जिन्दगी जीना मालक दा नूर उदा जहूर उदा जल्वा है मैं उसे दा रूप हां मेरे अंदर ओही प्रभू वस्तरया है जिस तिन मनुक इस चीज नो समझ के अमली जिन्दगी जीवेगा उस तिन इदा जीवन बदल जाएगा उस तिन अपने जीवन नो एक कौड़िगा दे पाने गवाएगा एक हीरे आंदा वपारी बनेगा फिर इनू समझ आ जाएगी हीरे जैसा जनम है कौड़ी बदले जाए अकाम क्रोद लोब आदिक इर्खा द्वैश एक ओडिगा ने इन्या दे पा अपने जीवन नो ने रुलना सगो सत संतोग दयातरम आदिक हीरे ने इन्या नो वहाजना है अपने जीवन नो ऐसा महान बणान दा यतन करना है गुरू सबग जी रहमत और बक्षिश करन कि यसी गुर्भानी नो आप पढ़िये गुर्बाने नो विचारिये और सिरी गुरु गुरंट सहर जी दी पावन बाने मताबक जिन्दगी जी के अपने जीवन नो सफल करंदा यतन करिये हुईया पुलांदी खिमा गज के बुलाओ जी वाहि गुरु जी का खालसा वाहि गुरु जी की फत्य